Somwar vrat mein kya खाएँ क्या ना खाएँ, इस बारे में आज मैं वीडियो बनाने वाली हूँ। आप अंत तक मेरे वीडियो देखते रहिए और अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करिए। देखिए, सोमवार व्रत दो प्रकार की होती है, एक तो श्रावण के सोमवार और दूसरा होता है Solah Somwar vrat. तो दोनों का खाने का जो विधि है अलग-अलग प्रकार की है। कैसे? तो श्रावण में आप जो सोमवार व्रत रखेंगे, आप पूरे श्रावण के <clears throat> जितने सोमवार हैं उतना रख सकते हैं या उसमें से दो भी रख सकते हैं। ऐसा ज़रूरी नहीं कि पूरे श्रावण भर की व्रत आप रख, रखना ज़रूरी है। और जो Solah Somwar vrat होता है वो आप श्रावण से शुरू करके उसको बिना खंडित किए आपको सोलह सोमवार करना पड़ता है। भले आप अशुद्धि अवस्था में भी रहेंगे तो आपको व्रत छोड़ना नहीं होगा, यानी आप व्रत छोड़ नहीं सकते हैं, भले आप पूजा किसी और से करवा सकते हैं। तो चलिए खाने की विधि की ओर चलते हैं। तो क्या खाना पड़ता है इस दोनों जो व्रत में। तो सोलह ए सॉरी जो सोमवार का व्रत रहता है श्रावण का, उसमें आप एक समय भोजन करके जो सात्विक भोजन हमारे रसोई घर में बनता है तो वो आप खाकर व्रत रख सकते हैं, या फिर आप चाहें तो फलिहारी व्रत भी रख सकते हैं। वो आपके ऊपर है कि आप क्या खाएंगे, उसमें ज़रूरी नहीं है कि आप फलिहारी ही करें। तो चाय, पानी, दूध और जो घर से घर में बनी मिठाइयाँ, ये सब भी आप ले सकते हैं, फल मूल ले सकते हैं। तो इस प्रकार आजकल व्रत करते हैं, क्योंकि चाय, पानी, फल आदि बिना तो किसी को चलता नहीं है, क्योंकि सबका शरीर एक समान भी नहीं रहते हैं। और दूसरा होता है Solah Somwar vrat. तो Solah Somwar vrat में आप मीठा भोजन खाकर व्रत करें, यानी उसमें क्या तो आप चूरमा खाएं, क्या आप जो हलवा खाएं, क्या आप फल खाएं, तो जो भी खाएंगे, ऐसा संकल्प किया जाता है कि जो भी खाएंगे तो एक ही चीज़ खाकर ही सोलह सोमवार तक आपको पूरा व्रत रखना पड़ेगा। आप चूरमा खाकर रहेंगे तो चूरमा ही सोलह सोमवार तक रहना पड़ेगा, वो भी एक समय चूरमा, ऐसा नहीं कि दो तीन बार चूरमा खा लिए, ऐसा नहीं है। तो चूरमा खाएंगे एक ही समय, और बाकी जो फल मूल तो खा सकते हैं आप, उसमें कोई परहेज नहीं है कि आप चाय पानी फल मूल नहीं सकते हैं। और आप हलवा खा रहे हैं तो हलवा एक ही समय खाएंगे।
और यदि फल खाकर कर रहे हैं तो फल एक ही फल तो दो समय भी खा सकते हैं। और दूसरा होता है फलियारी का। कोई कोई फलियारी का जो भोजन लेकर व्रत रखते हैं। फलियारी में आप नमक जो सेंधा नमक उपयोग करके आप व्रत रखें। ये ये फलिहारी में आप जो रसोई घर में जो नमक यूज़ करते हैं वो नहीं चलेगा। तो सेंधा नमक यूज़ करके फलियारी आइटम्स बनाकर आप खा सकते हैं। उसमें जो कुट्टू का आटा से बनी चीज़ें और आलू से बनी चीज़ें आप खाकर फलियारी व्रत रखें। मूंगफली भी खा सकते हैं उसमें, पर कोई भी सब्जियां नहीं चलेगा। जैसे आप सोचेंगे कि हम टमाटर और दूसरे सब्जी का उपयोग करें, वो सब नहीं चलेगा और बाहर की चीज़ें उसमें नहीं चलेगा फलियारी में। और वैसे भी व्रत में बाहर की चीज़ें नहीं खाना चाहिए। बस ऐसा है कि शुद्ध सात्विक से बनी जो दूध से बनी मिठाइयाँ आप जो खा सकते हैं, पर ये जो Solah Somwar vrat में नहीं चलेगा क्योंकि आप उसमें फलियारी व्रत रखते हैं। हाँ, वो जो सोमवार व्रत जो करेंगे आप Savan Somwar vrat, उसमें चल सकता है। तो ये थी आज की जानकारी।